हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे सिर्फ़ पाँच रुपए की लेस में बहुत ही ब्यूटीफुल सा गला बनाना आगे का। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही रहे होगे फ्रेंड्स तो यही वाला गला मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ही आसानी से बन जाता है ब्यूटीफुल सा गला। तो मैंने बुकरम ले ली है। बुकरम की जो लंबाई है वो है चौदह इंच और यहाँ पर इसको डबल फोल्ड करने के बाद मैंने इसकी गले की चौड़ाई ली है तीन इंच। और अब जो गले की हम लंबाई लेंगे वो छः इंच रखेंगे, आप अपने हिसाब से रख सकते हो, आपको जितना आगे का गला डीप पहनना पसंद है। तो इसमें आधे इंच का मैंने गुलाई का निशान लगा दिया है और इसको गुलाई का सेप दे देंगे। तो ये हमारे आगे के गले का निशान हो गया है। उसके बाद हम एक एक इंच बुकरम को रखेंगे गुलाई में, इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये देखिएगा, एक इंच या डेढ़ इंच आप जितना भी बुकरम को रखना चाहो इतना रख लीजिए और निशान लगा लीजिए यहाँ पर। और फिर आधे आधे इंच का हम यहाँ पर निशान लगाएँगे एक, इस तरीके से। आधे इंच से थोड़ा सा फालतू ले लीजिएगा आप और एक इंच से कम लीजिएगा, नीचे तक इस तरीके से निशान लगा देना है इसको। निशान को नीचे इस तरीके से सेट कर देंगे हम। तो ये निशान हमारे लग गए हैं, इसकी अब हम कटिंग कर लेंगे। तो इसकी मैंने कटिंग कर दी है, ये देखिएगा अंदर से गले की भी और बाहर से जो फालतू बुकरम थी उसको भी हटा दिया। तो कुछ इस तरीके का हमारा ये बुकरम कटिंग होगा। अब नीचे से इसके कोने बना देते हैं हम। आप चाहो तो इसको ऐसे भी रहने दे सकते हो और चाहो तो इसके इस तरीके से ये कोने बना सकते हो कटिंग करके। तो मैंने इसके कोने बना दिए हैं। तो ये हमारा बुकरम का गला तैयार हो गया है। अब यहाँ पर हम ये जो हमारी सलवार है ना कुर्ते के साथ की, उसका कपड़ा बचा था तो वो कपड़ा ले लेते हैं और उसके ऊपर इस बुकरम को रखने के बाद और इसमें आधा आधा इंच हम साइडों में कपड़ा ज़्यादा ले लेंगे। देखिएगा जितना बुकरम है उससे आधा आधा इंच हम ज़्यादा लेंगे और इसकी हम कपड़े की कटिंग कर देंगे। क्योंकि ये जो हमारा हमने फालतू कपड़ा लिया है, ये इसके ऊपर फोल्ड हो जाएगा। चाहो तो आप इस पर सिलाई लगा लीजिए या फिर आप इसे सुई धागे से कच्चा कर लीजिए इसके ऊपर। यहाँ से कोनों को थोड़ा थोड़ा सा कटिंग कर दीजिए जिससे कि अच्छे से फोल्ड हो जाए। तो पूरे कपड़े को इसके ऊपर इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर देंगे। ये देखिएगा अच्छी तरीके से तो मैंने कर दिया है, ये देखिएगा। अच्छे तरीके से बुकरम इसमें सेट हो गया है कपड़े में। यहाँ पर देख सकते हो आप अच्छे से। तो अब इसके बाद यहाँ पर ये देखिए मैंने सिर्फ़ ये पाँच रुपये की लेस ली है और काफ़ी ज़्यादा लेस है, बहुत सस्ती मार्केट में लेस मिल जाती है। अब इसे हम इसमें लगाएँगे इस तरीके से। तो इससे बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा हमारे इस गले में। ये देखिए, अब इसको इस तरीके से लगाएँगे। उल्टी तरफ़ को इसे हमें लगाना है और सीधी तरफ़ को ये देखिए हमें इसे थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से बाहर रखना है। तो बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा इसमें।
पूरे गले में इसी तरीके से इसको सिलते जाना है और ये हमारा ऊपर का हिस्सा रहेगा फ्रेंड्स। जो हमारा सलवार का कपड़ा है ना, उसे हम कुर्ते में गले में जब लगाएँगे तो बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा ये। तो पूरे में हमें इसी तरीके से इस लेस को लगा देना है। तो यहाँ पर मैंने इसे इसमें जोड़ दिया है, ये देखिएगा लेस। बहुत ही सस्ती लेस है, लेकिन बहुत अच्छा लुक आता है इसे। देखिए कितना अच्छा लुक आया है यहाँ पर और बहुत ही आसानी से लग जाती है हमारी लेस। कितने अच्छे से फिनिशिंग से लेस हमारी लग चुकी है। तो अब जिसमें हमें कुर्ते में लगाना है इस गले को, वो मैंने ले लिया है, ये देखिएगा। इस तरीके से इसको अच्छे से सेट कर लेना है डबल करके। और इसके गले की चौड़ाई भी हम तीन इंच ही लेंगे। यहाँ से मैंने निशान लगा दिया तीन इंच पर, ये देखिएगा। और उसके बाद ये बीच सेंटर में हमें एक निशान लगाना है नीचे तक, ये देखिएगा। बीच सेंटर में आप नीचे तक निशान लगा लीजिए, नाप करके जितना आपका गला ये लंबा है वहाँ पर एक चौक से निशान लगा दीजिए यहाँ तक। यदि आपको पता रहेगा बीच सेंटर का हमारा निशान है। अब कुर्ते को अच्छे तरीके से खोल के रखना है, ये देखिएगा। अच्छे से इसको हम खोल लेंगे। खोल के मैंने रखा है, अब इसके ऊपर गले को सेट करके रखना है हमें। पहले गले को इस तरीके से डबल फोल्ड करके इसमें बीच में एक कट लगा लेंगे बीच सेंटर का। अच्छे से पता रहेगा हमको। और ऐसे ही कुर्ते के बीच सेंटर में निशान लगाया हुआ है मैंने और इसके ऊपर इसको हम रखेंगे इस तरीके से। सीधे पर हम सीधा मिला के रखेंगे, उल्टा वाला हिस्सा हमारा ये ऊपर आ रहा तो हमें ये उल्टी तरफ से रखना है और सीधी तरफ हमें इसे पलट देना है, क्योंकि हमें ये, ये जो रेड वाला जो हमारा गला सीधी तरफ आएगा पलट के। सिलाई मैंने लगा दी है, सिर्फ गोल सिलाई आई है इसमें, हाफ पैर की सिलाई लगाई है और इसको हम थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई के साथ मार्जिन छोड़ के इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग मैंने कर दी है देखिएगा, और थोड़ा थोड़ा सा इसमें कट भी लगा देंगे जिससे कि हमारा गला फिनिशिंग से अंदर को पलट जाएगा। तो सीधे तरफ को पलटा जाएगा ये फ्रेंड्स, क्योंकि हमें सलवार वाला कपड़ा ऊपर दिखाना है जिससे कि हमारा बहुत ही अच्छा सा मैच आएगा। ये देखिएगा इस तरीके से बहुत अच्छा लुक आएगा। जो सलवार हमारी इसकी रेड कलर की है, प्लेन है, जिसकी वीडियो मैंने चैनल पर डाली हुई है फ्रेंड्स, आप उसे देख सकते हो मेरे चैनल पर जा कर के। बिना कली की सलवार घेरदार बनाना बताया है मैंने। अब यहाँ मैंने इसको फोल्ड किया है, इसके ऊपर मैं सिलाई लगाऊंगी। थोड़ा थोड़ा सा इसमें कपड़ा छोड़ते हुए सिलाई लगानी है, जिससे कि हमें ऐसे लगे जैसे हमने इसमें पाइपिंग लगाई है। तो मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिएगा इसकी किनारे किनारे पर सिलाई लगाई है और थोड़ा थोड़ा सा इसमें ये मैंने कुर्ते का कपड़ा छोड़ करके सिलाई लगाई, तो इससे ऐसा लग रहा है जैसे कि इसमें पाइपिंग बनाई हो हमने। अब इसके ये बाहर वाले किनारे किनारे पर सिलाई लगानी है, हम जहाँ हमने ये जो लेस लगाई ना यहाँ पर सिलाई लगा देंगे अब हम।
तो कितनी आसानी से फ्रेंड्स ये देखिएगा, हमारा गला तैयार हो गया है और ये देखिए इसमें बिल्कुल भी कोई झंझट नहीं हुआ है और उम्मीद है आपको बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स किस, कितना आसान था इस गले को बनाना, लेकिन बहुत ही प्यारा ये हमारा गला बन करके तैयार होता है। आप ये देखिए नज़दीक से कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा ये गला बन करके तैयार हुआ है। तो अभी इसमें मैं आपको बटन लगा कर भी दिखाऊँगी, बटन लगाते हुए नहीं दिखाऊँगी, सिर्फ लगे लगाए आपको बटन दिखा देती हूँ मैं। मैंने ऐसे ही घर में पड़े हुए बटन से ये कुर्ते का कपड़ा लगा करके बटन तैयार किए हैं और इसमें लगा दिया है। तो देख सकते हो आप रेडीमेड लुक आ गया है इसमें, कितना प्यारा सा हमारा गला बन करके तैयार हुआ है। गर्म कुर्ता है फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से बना सकते हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।